इंडिया पाकिस्तान फिर खेलेंगे द्विपक्षीय सीरीज, जयशंकर और इशाक डार के बीच क्रिकेट पर क्या हुई बात? भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बुधवार को पाकिस्तान में एस सी ओ शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया। वहीं एस जयशंकर ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और पाकिस्तान के विदेश मंत्री इशाक डार से बातचीत की। पी एम शहबाज शरीफ की ओर से आयोजित रात्रि भोज के दौरान जयशंकर और इशाक डार के बीच थोड़ी गुफ्तगू हुई। डिनर के दौरान करीब पांच से सात मिनट हुई बातचीत के दौरान दोनों देशों के बीच फिर से बायलैटरल क्रिकेट सीरीज की शुरुआत करने पर बातचीत हुई। इस बातचीत में पाकिस्तान के गृह मंत्री सैयद मोहसिन रजा नकवी भी शामिल थे। वो फिलहाल पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं। जियो न्यूज के अनुसार भारत ने क्रिकेट की बहाली पर चर्चा शुरू करने पर सहमति जताई। हालांकि इस बात पर बी सी सी आई या फिर पी सी बी की ओर से कोई आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है। साल दो हज़ार बारह तेरह के बाद नहीं हुई कोई बायलैटरल सीरीज। बता दें कि भारत और पाकिस्तान ने आखिरी बार बायलैटरल दो हज़ार बारह तेरह में खेली थी। उसके बाद दोनों देशों ने केवल आई सी सी इवेंट्स और एशिया कप में एक दूसरे के खिलाफ खेला है। भारत का क्या है कहना? भारत का साफ तौर पर कहना है कि जब तक पाकिस्तान आतंकवाद पर लगाम नहीं लगाता तब तक दोनों देशों के बीच कोई भी क्रिकेट की शुरुआत नहीं हो सकती। बी सी सी आई के पूर्व अध्यक्ष अनुराग ठाकुर ने कहा, बी सी सी आई ने बहुत पहले ही तय कर लिया था कि जब तक पाकिस्तान आतंकवाद बंद नहीं कर देता तब तक वह उसके साथ कोई द्विपक्षीय मैच नहीं खेलेंगे। जब तक पाकिस्तान सीमा पार से हमले या घुसपैठ की घटनाएं बंद नहीं कर देता हम उसके साथ क्रिकेट संबंध बहाल नहीं करेंगे।